नमस्कार आदब सस्रीकार दोस्तों मैं हूं मोहितरा जाब देगे रहे हैं RJ Technology तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि आप Facebook की उज़ करते हैं नॉर्मली सब भी लोग इनके बासा Android है सब भी Facebook की उज़ करते हैं लेकिन उने Facebook के बारे में इतनी जानकारी नहीं होती है आप में सिर्क कई लोग होंगे ऐसे तो तब सब बचा स्वर्शन लोग होंगे जैने Facebook की जानकारी पूरी तरह होगी लेकिन कुछ लोग एखते हैं जिनने नहीं हैं, फ्यीज़क से हूं क्या क्या कर सकते हैं, जो हम सोच भी ने सकते हैं. तो जैसे के आप हम भी विय्टी तो छलिए वीडियों में आगे बढ़ते हैं! तो जैसे कि अब हम भी फेस्टूक आइडी खूल लेते हैं अब इसमें आपको एक एक करके में सब्सक्राइब बता देता हूँ तो simply हमें screen पर दिखते हैं option 3 ये live, photo ये check-in तो इन तीनों में हम live में हम अपनी वीडियो live चला सकते हैं फोटो यहां से photo upload कर सकते हैं, check-in पर हम दिखा सकते हैं कि हम किस जगह भी हैं अब यहां आपका option मिलता है write something here, इसपे अगर हम click करेंगे post के लिए तो हमें नीचे option मिलते हैं इनको कभी देखते नहीं ignore कर देते हैं तो इसमें क्या क्या है मैं एक एक करके आपको बता देता हूँ जैसे यहां tag people के हम जो भी photo आप डाल रहे हैं फेतुक पर उसमें people को किसी tag कर सकते हैं feeling and activity आप कोई भी काम कर रहे हैं जैसे आपने कोई साधी का photo डाला आपनी का या किस कुछ भी चीज़ डाली तो महाँ feeling डाल सकते हैं जैसे I am happy या I am sad किसी कोई दुखवरी बार डाल रहे हैं तीक है check in यहाँ पर बुई मैंने आपको बताया कि आप किस जगह हैं वो दिखा सकते हैं background color आप कोई text लिखे डाल रहे हैं कोई thought लिखे डाल रहे हैं तो उसमें background color लगा सकते हैं sale something यह option आपका बहुत ज़्यादर ज़रूरी है इसमें हम क्या करेंगे sale something के लिख करेंगे तो OLX की तरह हम facebook पर भी अपना सामान sale कर सकते हैं बहुत ही ज़्याद है अच्छा यह option है अमारे लिए sale something आप क्या something sale करना चाते हैं तो यहां हम अपनी जो भी चीज़ करेंगे उसके बारे में कुछ भी दे सकते हैं this is mobile phone या जो भी आप लिखना जाए ठीक है यहां साथी साथ अपना photo भी post कर सकते है mobile का या किसी भी जीटर जो आप sale करना चाते हैं तो यह option हमें बहुत अच्छा option है मिल जाता है हम इसको discard पोस्ट कर देंगे या फिर हम जाएंगे तो हम नीके option और option को बात करेंगे अगला option हमें मिलता है 3D photo का तो 3D photo क्या है कि हमें कोई भी editing की ज़रूरत नहीं बढ़ती 3D photo को लिए हम क्लिक करेंगे अपनों कोई भी photo चूज कर लेंगे जैसे हमने यह photo चूज कर लिया कुछ देर processing चलेगी और आपका photo यह 3D photo में convert हो जाएगा वो बहुत ही अच्छा 3D photo होता है हम देखेंगे पोस्ट कर देते हैं तो आप देखेंगे यह post हो चुका है यह photo तो इस तरह का हमें कुछ दिखाई देगा यह अब कोई भी बंदा जिसके facebook पे पहुंचा होगा वो जैसे जैसे फॉन को अपने को move करेगा बैसे ही आपका photo move होगा जैसे मैं दरो दर ऊपर नीचे phone कर रहा उसी तरह से photo आपका move होगा तो यह 3D photo होता है हमें Facebook में option मिल जाता है हमें कोई editing करने की जरूरत नहीं है और हम आगर नीचे option की बात करें जी या या फम इमेज हम यह जो है डाल सकते हैं camera से direct photo case के हम यह डाल सकते हैं live मैंने बताई दिया आप लाइज आप लाइज आपके हैं फिरी में मतलब फिरी का मतलब क्या है आपने एक वार Facebook के वीडियो डाल दी फिर आप अपनी उस वीडियो को उठा के वास वार्टी में डाल दीजिए मतलब फिर लोगों के पास द्वारा से फिर notification पहुंचा गया एक वार कि मोहित्रा जादर ने एक party invite की है कि आप उसस से देखना चाहते हैं तो वह उससे प्लिक करेंगे तो आपकी वीडियो को फिर द्वारा से देखेंगे ठीक है तो इस तरह के option है support जो charity है उसके यह आपके charity वारा के लिए है जैसे हम बहुत सारी charity होती है उनको यहां दिखा दिया जाएगा जो Facebook से verified charity है उनमें आप अपना कुछ भी सही होग दे सकते हैं उसके लिए है यह अब ask for recommendation इस पे हम किसी से भी कुछ भी पूच सकते हैं किसी भी जगह के बारे में पूच सकते हैं तो यहां यह option अपका दिया हुगा है यह आपके option रहे जो post के लिए अब हम three dot बे क्लिक करेंगे उपर तो यहां में बहुत सबस्वारे option मिलेंगे हम pages देख सकते हैं यहां से facebook पर page कितने हैं live video जो अभी सबसे उपर option मिलता है live video जो अभी live video चल रही होगी तो चल रही होगे वो live video सारे आपको यहां पर दिखा देगा अगला अगर हम option की बात करें तो find friends find friends का option मिलता है जो कि हम वाइज अपने friend है find कर सकते हैं ठीक है और group यह group हम search कर सकते हैं बहुत सारे option है event हम share कर सकते हैं कि मेरी साधी या मेरी वद्दे या कुछ भी है इस तारीक को है तो हम सब को invite कर सकते है event memory share कर सकते है यहां से nearby friend यह option हम मिलता है यहां से हम अपने जो pass के location के हिसाफ के आपके जो pass होगे सबसे तो nearby जैसे friend पे हम click करेंगा तो बता देगा आपके अंदर 1 km के area में या 2 km के area में कौन-कौन से friend अभी है मौजूद है उनसे आप call करके help ले सकते हैं ठीक है gaming facebook पे जो gaming चलती है उसको हमया से gaming ले सकते हैं बाकि यहां नीचे option आपके दी है setting support वगएर रखे यहां से आप अ और फिलाल अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करिए एच्छा और वीडियो चैनल सब्सक्राइब भी कर सकते हैं चलिए दोस्तों फिलाल वीडियो में इतना ही अगर दीवास में मिलेंगे एक नई ट्रिक टेक्नलोजी को इसके साथ तब तक ल